Confusing word meaning. DIE die मतलब मरना और DYE die इसका मतलब होता है रंग। एंड नेक्स्ट है DOSE dose, इसका मतलब होता है खुराक या मात्रा और DOZE dose, इसका मतलब होता है झपकी लेना या उगना। एंड नेक्स्ट है DUAL dual, इसका मतलब होता है दोहरा और DUEL dual, इसका मतलब होता है द्वंद्व युद्ध। एंड नेक्स्ट है EXCEPT except, इसका मतलब होता है छोड़कर या के सिवाय और ACCEPT accept, इसका मतलब होता है स्वीकार करना। एंड नेक्स्ट है EXCESS excess, इसका मतलब होता है जरूरत से ज़्यादा और ACCES access, इसका मतलब होता है पहुंच या प्रवेश। एंड नेक्स्ट है फेल, FAIL fail, इसका मतलब होता है असफल होना और FELL fell, fail का मतलब होता है गिरना या काटना। एंड नेक्स्ट है फेंट, FAINT फेंट, इसका मतलब होता है फीका और FEINT फेंट, इसका मतलब होता है छल कपट या दिखावा। एंड नेक्स्ट है फेयर, FAIR fair, इसका मतलब होता है गोरा या प्रदर्शनी और FARE fair, इसका मतलब होता है किराया। एंड नेक्स्ट है फीस्ट, FEAST feast, इसका मतलब होता है दावत या प्रतिभोज और FIST fist, इसका मतलब होता है मुट्ठी। एंड नेक्स्ट है फेट, FETE fete, इसका मतलब होता है उत्सव या मेला। एंड FEAT feet, इसका मतलब होता है कर्तव्य या कमाल। एंड नेक्स्ट है फ्ली, FLEA flea, इसका मतलब होता है पिसू और FLEE flee, इसका मतलब होता है भाग जाना। एंड नेक्स्ट है फ्लोर, फ्लोर का मतलब होता है फर्श, FLOOR floor, इसका मतलब होता है फर्श और FLOUR flower, इसका मतलब होता है आटा। एंड नेक्स्ट है फार्मर, इसका मतलब होता है किसान, FARMER farmer मतलब किसान एंड FORMER former, इसका मतलब होता है भूतपूर्व। एंड नेक्स्ट है फोर्ट, FORT fort मतलब किला और FORTE forte इसका मतलब होता है विशेष योग्यता या विशिष्टता। एंड नेक्स्ट है फाउल, FOUL foul मतलब गंदा और FOWL foul इसका मतलब होता है पंछी। एंड नेक्स्ट है गेट, GAIT gate इसका मतलब होता है चाल और GATE gate इसका मतलब होता है द्वार या फाटक। नेक्स्ट है गैम्बल, GAMBLE gamble इसका मतलब होता है जुआ खेलना। एंड GAMBOL gamble इसका मतलब होता है उछल कूद करना। एंड नेक्स्ट है हेल, HALE hello इसका मतलब होता है स्वस्थ। एंड HELL hello इसका मतलब होता है नर्क। एंड नेक्स्ट है हेयर, HAIR hair इसका मतलब होता है बाल। एंड HARE hair इसका मतलब होता है खरगोश। एंड नेक्स्ट है हेवन, HAVEN haven इसका मतलब होता है सुरक्षित आश्रय। एंड HEAVEN heaven इसका मतलब होता है स्वर्ग। एंड नेक्स्ट है हील, HEEL heel इसका मतलब होता है एड़ी। एंड HILL हिल इसका मतलब होता है पहाड़ी या टीला। एंड नेक्स्ट है हीप, HEAP heap इसका मतलब होता है ढेर या अंबार। एंड HIP heap इसका मतलब होता है चूल्हा। एंड नेक्स्ट है हेयर, HEAR here इसका मतलब होता है सुनना। एंड HERE here इसका मतलब होता है यहाँ। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। Thank you.